नमस्कार दोस्तों, आज आज मैंने अपनी ज़िंदगी की सबसे ज़्यादा बेहतरीन फिल्म देखी। मैंने कई बार आप लोगों को बताया है कि मेरे अंदर कुछ ऐसा बचपन से रहा कि जब भी मैं कभी कोई क्रांतिकारी मूवी देखता, कोई देशभक्ति की मूवी देखता, तो मुझे रोना भी आता और मेरा खून भी खौलता कि मैं क्यों कुछ नहीं कर पा रहा। लेकिन आज मैंने एक मूवी देखी, उस मूवी की चर्चा थोड़ी सी बाद में करेंगे, थोड़ी सी और बातों की चर्चा शुरू में कर लेते हैं जो शायद आगे चल के आपको इस विषय को पूरा बताने में ज़रूरी होगा। मैंने पिछले काफ़ी समय से देखा है कि आज़ादी की और देशभक्ति की परिभाषाएं बहुत बदली हैं और वो बहुत साजिशन ढंग से बदली हैं। कल तक जिन लोगों के लिए गोडसे आदर्श होते थे, आज अचानक उनके लिए गांधी आदर्श हो गए। मैं ऐसी सोच रहा था बैठा हुआ कि गांधी में क्या ऐसी खूबी है और गोडसे में और भगत सिंह में, चंद्रशेखर आजाद में ऐसी क्या बुराई है या ऐसी क्या बात है जो उनको आज के नेता प्रचारित नहीं कर रहे। मेरा मानना है कि पिछले छह सात सालों में गांधी का कद बहुत बढ़ा है और ये मैं आपको बता दूं कि गांधी से मुझे बहुत प्रेम है, बहुत। मैं गांधी के पक्ष में बोलने बैठ जाऊं तो दुनिया की हर व्यक्ति को मैं छोटा सिद्ध कर सकता हूं, ये मैं गांधी के पक्ष में बात करता हूं। लेकिन क्या गांधी आज के दौर में कारगर हैं? या आज के दौर में गांधी उन लोगों के लिए एक सुविधा है जो लोग साजिशें करते हैं? ऐसा समझो कि एक समय था कि गांधी ने इस देश में एक ऐसा आंदोलन खड़ा किया था कि अंग्रेजों के लिए गांधी को मारना मुश्किल हो गया था, क्योंकि गांधी को मार देने का मतलब होता करोड़ों भगत सिंह पैदा हो जाते। फिर समझना दोस्तों, गांधी को अगर अंग्रेज मार देते तो करोड़ों भगत सिंह पैदा हो जाते।
और भगत सिंह को मार देने से लाखों गांधी पैदा हुए। ये उल्टी फिलॉसफी है, लेकिन ऐसा होता है हमारे देश में। इसीलिए अंग्रेजों ने गांधी को मारा नहीं, उन्होंने गांधी को जिंदा रखा। लेकिन उस समय वो गांधी से हार गए, वो दोबारा लौटे, भेष बदल के लौटे, तरकीबें बदल के लौटे, और इस तरीके से लौटे कि गांधी ही उनके काम का है, कि गांधी ही उनके काम का है। और गांधी इस तरीके से काम का है कि वो कुछ भी हमारे खिलाफ कर लें, वो हमारे सरों पे लाठियां भांज दें, वो हमें कानूनी रूप से गुलाम बनाएं, वो ऐसे नियम लाएं जिससे हम बर्बाद हो जाएं, हमारी नौकरियां चली जाएं, हमारा देश बिक जाए, लेकिन हम सिर्फ शांतिपूर्वक आंदोलन करेंगे, सिर्फ शांतिपूर्वक आंदोलन। पिछले सात आठ सालों में अगर हिंदुस्तान के किसी भी नेता ने हिंदुस्तान में कहीं पे भगत, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, इनकी कहीं भी एक प्रतिमा लगाई हो तो मुझे बता देना। लेकिन शांति के दूतों को बहुत प्रचारित किया गया। असल में इन नेताओं को शांति से कोई लेना देना नहीं है, इनको लेना देना है कि तुम इनके खिलाफ उपद्रव ना करो। उपद्रव करना अच्छा भी नहीं, मैं भी हिंसा के पक्ष में नहीं, लेकिन फिर आखिर इन्हें जवाब किस तरीके से दिया जाए? ये हमको तो शांति की भाषा सिखाते हैं, कानून में शांति ही अच्छी है, उपद्रव अच्छा नहीं, ऐसी बात बताते हैं। भले ही अपने आप हिंसा कर लें, लेकिन हमारे साथ ये जो हैं वो सुलूक हमेशा ऐसा ही करते हैं कि हमें इनके खिलाफ हिंसा नहीं करनी चाहिए। मैंने बहुत फिल्में देखी हैं देशभक्ति की, बहुत ज़्यादा। हर देशभक्ति की फिल्म जो है देख के रगों में खून खौल जाता है।
लेकिन हर देशभक्ति की फिल्म देखने के बाद, रगों में खून दौड़ने के बाद फिर से ठंडा हो जाता है, क्योंकि हर देशभक्ति की फिल्म में हमारे दुश्मन जो लोग दिखाए गए होते हैं वो तो अब यहाँ है नहीं। हम लड़ें तो किससे लड़ें, किससे लड़ें? और जो अपने दिखाई देते हैं उनके खिलाफ लड़ना देशद्रोह की परिभाषा है। तो हमें फिल्टराइजेशन की ज़रूरत है, एक ऐसे फिल्टराइजेशन की कि हम जो हैं ये समझ सकें कि लड़ाई को किस ढंग से लड़ा जाना चाहिए। गुलामी जिस प्रकार की होगी, लड़ाई भी उसी प्रकार की होगी। तो आज मैंने एक फिल्म देखी जिसे देखने के बाद मेरे अंदर से आश्रम बनाने का विचार खत्म हो गया। मैं आजकल आश्रम के लिए ज़मीन देख रहा था हिमाचल में, कोई अच्छा सुंदर सा आश्रम बनाएंगे पहाड़ों पे, एक बहुत सौंदर्यकरण करके। आज वो विचार इस फिल्म ने ख़त्म कर दिया। और जब इस फिल्म ने विचार ख़त्म कर दिया तो इसमें कई लोग कहेंगे कि एक कोई भी ऐसा विचार आता है आपका एक विचार ख़त्म कर देता है। तो मैं कहूँगा कि इसका अर्थ नहीं है कि मेरी अपनी समझ नहीं, मेरी अपनी प्रज्ञा नहीं है, लेकिन मेरी अपनी प्रज्ञा ये भी कहती है कि नए समझ को नए तरीके से अपनाया जाना चाहिए। जबकि इस फिल्म ने जिस तरीके की बातें कही हैं वो सारी बातें मैं बहुत पहले कह चुका हूं। हमारे यहाँ के बच्चे जानते हैं मैं ये बातें बहुत पहले से कह चुका हूं। लेकिन एक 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 सशक्त जरिया एक ही जगह पूरी बात कही जा सके, ऐसा इस फिल्म में था। अभी मैंने इस फिल्म को देखने के बाद ये विचार बनाया है कि अब मैं आश्रम पहाड़ पे ना बना के कहीं समतल ज़मीन पे, पंजाब में या कहीं ऐसी ज़मीन 100 200 500 बीघा ज़मीन ऐसी लेके इतनी ज़मीन मुझे चाहिए, क्योंकि अब जो विज़न मुझे पूरा करना है उसके लिए कम से कम इतनी ज़मीन चाहिए। आप में से जिन लोगों को लगता है कि आगे चल के ये विज़न आप जब देखेंगे, अभी मूवी का नाम भी बताऊंगा, जब आप ये मूवी देखेंगे तो आपको समझ में आएगा मैं किस तरीके की चीज़ें कह रहा हूँ। तो अब इस विज़न की तरफ बढ़ने के लिए हम प्रयास करेंगे और प्रयास ही करेंगे और भरपूर प्रयास करेंगे, सफलता के लिए प्रयास करेंगे। फिर आगे जो भी हो, असफलता गले लगाने में भी मुझे कोई ऐतराज़ नहीं, क्योंकि मैं कहता हूँ जीवन खेल है और इसको भरपूर ढंग से खेलेंगे, खेलेंगे जीतने के लिए और हारने को भी गले लगाएंगे। तो मेरा आगे आश्रम का क्या विचार है, इस पर मैं क्या बातें करूं, बस इतना ही कह रहा हूं कि एक मूवी ने मेरे जीवन से ये आश्रम के सौंदर्य वाले आश्रम का विचार छीन लिया और एक अलग तरीके के आश्रम का विचार दिया। उसकी बात हम बाद में करेंगे, लेकिन आप लोग एक मूवी देखिए, तमिल मूवी है एक, और इसका हिंदी में भी वर्जन है, यूट्यूब पे आपको आसानी से मिल जाएगी। नाम है भूमि। इस फिल्म को जब आप देखेंगे तो शुरू में 10 मिनट आपको बहुत रोमांचित करेगी, उसके बाद आधे घंटे तक 20 मिनट तक थोड़ा रोमांचित नहीं करेगी। वो प्रेम के जो होते हैं यहाँ पे झंझट वो दिखाए गए हैं, आप उसको फॉरवर्ड कर देना, मैं आपको सीधा कह रहा हूँ। आप शुरू के 10 मिनट देखना, उसके बाद 10 मिनट 20 मिनट की हटा देना, फिर सीधे मुद्दे पे आना। और फिर इस मूवी की खासियत है कि अंत तक अपने विषय से भटकी नहीं और बहुत अच्छे तरीके से वर्तमान की जो समस्याएं हैं जिस पे लाखों लोग चिंतन कर रहे हैं, वो केवल समस्या ही नहीं उसमें सही से दिखाई गई है, बल्कि एक समाधान भी दिखाया गया। मेरा भी एक मूवी पे बनाने का कंसेप्ट था, लेकिन मुझे कोई ऐसा व्यक्ति तैयार नहीं हुआ जो उसमें मुझे सहयोग कर सके। मेरी अपनी क्षमता सामर्थ्य के तहत मैं जितनी बात कहता हूँ सिर्फ बात कह देता हूँ, और बहुत सी बातें मुझे उस मूवी में ऐसी भी लगी जो कि मैं ऑलरेडी कह चुका था। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ उस व्यक्ति का जिसने वो मूवी बनाई। भूमि अभी तक के मेरे इतिहास की क्रांतिकारी फिल्मों में सबसे ऊपर मैं इसको नाम दूंगा आज के दौर में, क्योंकि ये ऐसी है जो वर्तमान की परिस्थितियों में है। शहीद भगत सिंह पे और चंद्रशेखर आज़ाद पे और जो मूवियाँ बनी हैं वो समय के बाद बनी, बाद में गुणगान किए गए, लेकिन ये समय पे बनी है, वर्तमान में इसकी ज़रूरत है। तो आप सब देखें इस मूवी को, भूमि। मैं इसका लिंक भी हो सकेगा तो इस वीडियो के साथ बोलूँगा कि डाल दिया जाए, आप लोग इसको ज़रूर देखें। और फिर जल्दी मैं बताऊंगा कि आने वाले समय में किस तरीके के आश्रम के लिए हम लोग अब तैयारी कर रहे हैं। प्रणाम।